देश दुनिया की बड़ी खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूं सुमन। आज के मुख्य समाचारों में बात करेंगे 15 अगस्त को सभी देशवासियों को मिली एक बड़ी खुशखबरी की। सीमा हैदर ने लगाए पाकिस्तान मुर्दाबाद के नारे की। priyanka gandhi होगी इंडिया गठबंधन का प्रधानमंत्री चेहरा की। असदुद्दीन ओवैसी के दिल्ली आवास पर बरसाए गए पत्थरों की। चंद्रयान थ्री के बाद भारत के सूरज मिशन की। साथ ही बात करेंगे कांग्रेस नेता द्वारा बीजेपी समर्थकों को राक्षस प्रवृत्ति का बताकर दिए गए श्राप की। और बुलेटिन के अंत में बात करेंगे 15 अगस्त को PM Modi द्वारा लाल किले पर दिए गए भाषण की और इसके साथ ही और भी कई महत्वपूर्ण और बड़ी खबरों से आपको करवाएंगे रूबरू। लेकिन तमाम बड़ी खबरों से पहले एक नजर सुर्खियों पर। गांव के सरपंच, सेंट्रल विस्टा के मजदूर से प्राइमरी टीचर तक इस साल स्वतंत्रता दिवस समारोह में शामिल हुए 1800 विशेष अतिथि। PM Modi ने लाल किले की प्राचीर से राष्ट्रीय ध्वज फहराकर देश को किया संबोधित। आज 15 अगस्त को हर फोन पर सुनाई देगी हर घर तिरंगा की कॉलर ट्यून। जो बीजेपी को वोट देते हैं वो सब राक्षस प्रवृत्ति के लोग, मैं महाभारत की धरती से उन्हें श्राप देता हूं। हरियाणा के कांग्रेस नेता रणदीप सुरजेवाला के बिगड़े बोल। PM Modi को टक्कर देने के लिए कांग्रेस महासचिव priyanka gandhi सही प्रतिद्वंदी, शिवसेना सांसद संजय रावत का दावा। गदर फिल्म में सनी देओल ने तो नहीं किया, लेकिन हकीकत में सीमा हैदर ने लगाए पाकिस्तान मुर्दाबाद के नारे। सचिन संग फहराया तिरंगा, माथे पर जय माता दी की चुनरी और लगाए जयकारे। मल्लिकार्जुन खड़गे ने छत्तीसगढ़ में लोगों से किया लोकसभा चुनाव में कांग्रेस को समर्थन देने का आग्रह। PM Modi पर लगाए कई गंभीर आरोप। चांद के बाद अब हिंदुस्तान की सूरज पर नजर, इसरो का मिशन तैयार, अगले महीने होगा लॉन्च। बॉक्स ऑफिस पर गदर टू की सुनामी फिल्म में तीन दिनों में किया 134 करोड़ का बिजनेस। अक्षय कुमार की ओएमजी टू ने पार किया तिरालीस करोड़ का आंकड़ा।
अगर PM Modi पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री नवाज शरीफ से मिल सकते हैं तो शरद पवार अजीत पवार से क्यों नहीं? शिवसेना सांसद संजय रावत का बयान।
ज्ञानवापी के बाद अब मथुरा की शाही ईदगाह में सर्वे की मांग। सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल कर रहा निर्माण को किसी भी हाल में मस्जिद नहीं मान सकते। अब बिना डिग्री स्वास्थ्य पर नहीं दे सकेंगे जानकारी, लग सकता है भारी जुर्माना, सरकार ने जारी की एडवाइजरी। मंजिल के थोड़ा और करीब पहुंचा चंद्रयान मिशन, चांद की चौथी कक्षा में हुआ दाखिल। 17 अगस्त की तारीख रहेगी अहम। PM Modi की अपील पर बीजेपी नेताओं ने एक्स पर बदली डीपी, तिरंगे की तस्वीर लगाते ही गायब हुआ वेरिफिकेशन टिक। अजीत पवार से बार-बार मुलाकात पर शरद पवार की छवि हो रही है खराब, उद्धव गुट की शिवसेना का तंज। अनवारुल हक काकड़ ने ली पाकिस्तान के आठवें अंतरिम प्रधानमंत्री के रूप में शपथ। एआईएमआईएम चीफ असदुद्दीन ओवैसी के दिल्ली स्थित आवास पर पत्थर से तोड़े गए शीशे, जांच में जुटी पुलिस।
शेयर बाजार में हरे निशान के साथ हुई सप्ताह की शुरुआत। सेंसेक्स उनासी अंकों की बढ़ोतरी के साथ पैंसठ हजार चार सौ एक पर हुआ बंद, तो वहीं निफ्टी छह अंक बढ़कर सत्रह हजार चार सौ चौंतीस पर हुआ बंद। ये तो थी सुर्खियां। अब चलते हैं आज की बड़ी खबरों की ओर। हरियाणा में बीजेपी पर गिरी कांग्रेस की गाज, भाजपा समर्थकों को राक्षस प्रवृत्ति का बताकर दिया श्राप। दरअसल लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर सभी पार्टियां जोर शोर से तैयारियां कर रही हैं। इस बीच हरियाणा के कैथल में कांग्रेस का जन आक्रोश प्रदर्शन हुआ, जिसमें मंच के मध्यस्थ से रणदीप सुरजेवाला ने बीजेपी और जेजेपी को आड़े हाथों लिया है। उन्होंने कहा है कि जो लोग बीजेपी और जेजेपी को वोट देते हैं वो बीजेपी के समर्थक हैं, वे राक्षस प्रवृत्ति के हैं। मैं महाभारत की इस भूमि से आज उन्हें श्राप देता हूं। सुरजेवाला के इस बयान का बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष ओपी धनखड़ और प्रदेश प्रभारी विप्लव देव ने पलटवार किया है। ओपी धनखड़ ने कहा है कि शायद भगवान ने रणदीप सुरजेवाला की मति हर ली है, जाको मैं दारुण दुख देऊं ताकि मति पहले हर लेऊं। जनता जनार्दन ईश्वर का विराट रूप है। मतदाता ईश्वर को राक्षस प्रवृत्ति का कहना घोर अपमानजनक है। वहीं हरियाणा के बीजेपी प्रभारी ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी के लिए जनता जनार्दन है, कांग्रेस के लिए जनता उस समय राक्षस बन जाती है जब वो उसे वोट ना दे। विप्लव देव ने कहा कि ऐसे अहंकार को कुरुक्षेत्र ने महाभारत में भी हराया था, अगले चुनाव में भी हारेगी। हालांकि सुरजेवाला के अलावा कांग्रेस विधायक किरण चौधरी ने भी दोनों पार्टियों को निशाने पर लिया है। उन्होंने कहा है कि बीजेपी जेजेपी सरकार ने गरीब महिलाओं और किसानों की थाली से रोटी छीनने का काम किया है। किसानों को फसलों के दाम नहीं दिए, लागत पर डबल मुनाफा नहीं दिया, गृहिणियां महंगाई की मार से परेशान हैं। किरण ने आगे कहा कि इस बार मीठी गोली नहीं चूसनी है, राज लेकर आना है। राज तब आएगा जब एकजुट होकर कांग्रेस को मजबूत करेंगे। हरियाणा में कांग्रेस मजबूत होना हो, लेकिन शिवसेना सांसद संजय रावत ने वाराणसी में कांग्रेस को मजबूत करने का दावा किया है। उन्होंने PM Modi के सामने priyanka gandhi के चुनाव लड़ने की बात कही है। ऐसे में क्या है पूरी खबर, देखिए ये रिपोर्ट। PM Modi को टक्कर देने के लिए कांग्रेस महासचिव priyanka gandhi सही प्रतिद्वंदी, शिवसेना सांसद संजय रावत का दावा। बता दें कि सोमवार को उद्धव गुट के शिवसेना सांसद संजय रावत ने लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर बड़ी बात कही है। उन्होंने कहा है कि अगर priyanka gandhi आगामी लोकसभा चुनाव में वाराणसी सीट से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ चुनाव लड़ेगी तो पक्का जीत जाएगी। वाराणसी के लोग priyanka gandhi को चाहते हैं। संजय रावत ने यह भी दावा किया कि 2024 लोकसभा चुनाव में भाजपा के लिए वाराणसी के अलावा रायबरेली और अमेठी सीट जीतना काफी मुश्किल है। वाराणसी से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार दो बार जीतते आ रहे हैं। इस बार वे भी यहीं से चुनाव लड़ेंगे। जानकारी के लिए बता दें कि रायबरेली और अमेठी कांग्रेस की परंपरागत सीट मानी जाती है। साल उन्नीस में सोनिया गांधी यहां से पहली बार सांसद बनी थी। इसके बाद से उनकी जीत का सिलसिला जारी है। वहीं rahul gandhi अमेठी सीट पर जीतते रहे हैं, लेकिन 2019 के लोकसभा चुनाव में स्मृति ईरानी उन्हें करीब पचास हजार से ज्यादा वोट से हराकर पहली बार लोकसभा पहुंची। पहुंच तो अब अपना चंद्रयान मिशन भी जाएगा चंद्रमा पर जल्द ही, क्योंकि अब उसने चंद्रमा से नजदीकी बनाने के लिए एक बार और ऑर्बिट घटा दी है। ऐसे में क्या है पूरी खबर, देखिए ये खास रिपोर्ट। मंजिल के थोड़ा और नजदीक पहुंचा चंद्रयान थ्री। अब मिशन की चंद्रमा से सबसे कम दूरी मात्र 150 किलोमीटर। जी हां, हम बात कर रहे हैं इसरो द्वारा 14 जुलाई को लॉन्च किए गए मिशन चंद्रयान थ्री की, जिसने अब तीसरी बार ऑर्बिट घटाकर चंद्रमा से नजदीकी बनाई है। अब चंद्रयान थ्री 150 गुणा 177 किलोमीटर की ऑर्बिट में आ गया है, यानी चंद्रयान थ्री चंद्रमा की ऐसी कक्षा में घूम रहा है जिसमें उसकी चांद से सबसे कम दूरी 150 किलोमीटर और सबसे ज्यादा दूरी 177 किलोमीटर है। इसरो का कहना है कि चंद्रयान का ऑर्बिट सर्कुलाइजेशन फेज शुरू हो गया है, यानी चंद्रयान अंडाकार कक्षा से गोलाकार कक्षा में आना शुरू हो गया है। इसरो अब 16 अगस्त को सुबह साढ़े आठ बजे अगला ऑपरेशन परफॉर्म करेगा। इसमें इसरो के बेंगलुरु स्थित हेडक्वार्टर से वैज्ञानिक चंद्रयान के थ्रस्टर फायर कर उसे 100 गुणा 100 किलोमीटर की लगातार कक्षा में लाएंगे। 17 अगस्त को चंद्रयान के लिए काफी अहम दिन है। इस दिन इसरो चंद्रयान थ्री के प्रोपल्सन मॉड्यूल को लैंडर से अलग करेगा। फिर 23 अगस्त को शाम करीब साढ़े पाँच बजे लैंडर चांद की सतह पर लैंड करेगा। इससे पहले 9 अगस्त को चंद्रयान की ऑर्बिट घटाई गई थी, जिसके बाद ये एक सौ चौहत्तर गुणा एक हजार चार सौ सैंतीस किलोमीटर की ऑर्बिट में आ गया था। कैसे लगे समाचार कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए और देश और दुनिया की बड़ी खबरों के साथ अप टू डेट रहने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए।